तो दोस्तों यह है फिरो की स्प्रेंडर प्लस एक स्टेक मोडल तो सामने से कुछ इस तरह से इसके जो इस्टिकर लगे हुए है और यहाँ पर एक डियारेज है और इसमें लाइट में लगा है है लोजन लाइट और इसका लुक देखाता हूं मैं कैसे दिखता है यह बाइक जो साइड से कुछ इस तरह से लगता है तो यह बहुत ही सांदार बाइक है इस प्लेंडर प्लस जो की हीरो की सबसे ज़्यादा बिखने वाली बाइक है तो इसका लुक तो आप देख चुके हैं और इसके फीचर्स की बात करें तो अभी इसमें दिखाता हूं क्या क्या है तो यह है इसका इंटिकेटर जो की फ्लक्सिबिटी नहीं है इसमें और यह है इसका मटगाड जो की तगड़ा भी है और यहाँ पर है इसका टायर जो की C8 का टायर मिलता है इसमें और टायर नम्मर है 8018 का और यह C8 का टायर है और यह है इसका संस्पेंशन और मटगाड के साइड़ में लगा है इसका रिफ्लेक्टर तो ये है इसका सामने वाला लुक अब इसका instrument cluster दिखाता हूँ आपको तो ये है इसका की महनी कर रहा है तो किच इस तरह से दिखता है इसका instrument digital meter और ये है फ्यूल गेज इंजन मालफंक्शन का सिगनल और इसमें बताएगा आपका फ्यूल का इंट और फुल और इसमें स्पीरोमेटर और यहां पर आपका किलोमेटर लिखाएगा तो यह इस तरह से है कुछ इसका डिजिटल मेटर और यह साइड में लगा हुआ है यस भी सॉकेट जिसमें आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं और इसका अन करने का स्विच यह है आई 3S ऑन आफ इंजन का और इसका साइड मिडर और इधर बात करें तो यह है इसका हार नवाली स्विच और इंटिगेटर का और यह है अप डाउन लाइट का उपर नीचे करने का और इसमें और पुछ नहीं दिया है और यह है इसका टेंक जो कि 11 लिटर की टेंक है और यह है इसकी सीट इसमें अच्छी खासी कुशनिंग वाली सीट कमफरेबल बैटने के लाएक सीट मिल जाता है और इस साइड से बात करें तो इसके टेंक में लिखा है हीरो की ब्रेंडिंग और यहां पर यहां पर यहां पर है यहां पर है इसमें हीरो की ब्रेंडिंग दी गई है और यहां पर है स्प्रेंडर प्लस की ब्रेंडिंग एक्स्टेक की ब्रेंडिंग और यहां पर है आई थ्री एस की ब्रेंडिंग है और यह है इस साइड से लुक है रहे हैं साइड का फूतस्त यह हैं यह ग्लागा है इंजन क्टाफ सेंसर 나्रेंवे इसमें में इंजन क्टाफ का सेंसर है जो कि आप और बाइक की थेन में है तो आपका जैसे ही गेर लगाओगे यह बंध हो जाएगी और यहाँ पीछे वाले फूट रेस्ट और यहाँ साडी गाड और पीछे के टायर की बात करें तो इसमें लगा है 818 का टायर C8 का टायर और बाकी आप जानते हैं इसके प्राइस के बारे में तो यहाँ से भईया जी बताएंगे इस बारे में इसका EMI कितना पड़ेगा, डॉकमेंट क्या लगेगा और इसका अउन रोड प्राइस क्या है तो चले जानते हैं यहाँ के भईया जिसे तो दौस जानते हैं इस गाड़ी के बारे में कितना प्राइस है कितना आपको मंदले किस्ते देना पड़ेगा सब कुछ डिटेल में जानते हैं भाई आपका नाम बता देश्च कुमार यादव है मेरा नाम और यह कौन से सोरूम है यहां के ड्रेस बता दो बार चाओं पटिवा दिव फाइनेंस में लेना चाहिए वाइक तो कितना दमिंक और फाइनमिने यहीं आपका फाइना इम्पाइनेंस कं theology हैं तो दॉन यहां इस के माईक सinstallate कह अ इसका बारा महने का ऎंगा 7015 रुपय, आठरा महने का किस्ता आए गदह के और 20 महने का आ यगा 4,025 रुपय है, और इनका धाय साल का होता है जो 30 महने का उनका आ गद हमाई3,380 रुपय ये 30 महने का है, अच्छो, और इसमें डाकुमेंट क्या क्या लाने के लिए इनमें आधार काड आपका ऊरिजिनल चाहिए गरेंटर का अधार काड कश्टमर का रासन काड और चार फोटो बस इतना ही तो यह डाकुमेंट लगता है और कुछ और कुछ नहीं सब्सक्राइब के लिए हम लोग पास सर्विस प्री में देते हैं जो कमपनी की रूप इनियम के अंशार्ट कर रहा है तो इसमें आफर आफर है कुछ हां आने वाली है ना आफर तो यहां पर आफर भी आने वाली है सीजन में जो कि अभी गनेश सीजन और नौरात्री सीजन दीपॉली सीजन में एक शेक आफर आती है हेलमेट डिसकाउंट रहता है जो 2000-3000 रुपे का डिसकाउंट रहता है इसमें हाना भीया केस केस क्रू रहता है ना फूल पेमेंट में अगर आप के लेते हैं बाइक तो डिसकाउंट भी राता है उसमें 2000-3000 का बाइक के उपर डिपेंड करती है वो तो भाईया एक बार यहां का एक बार एड्रेस और बता दो यह देविंद्राटो के यह पटेवा बार्चो तो यह है यहां का एड्रेस और यह वीडियो कैसी लगी बताना क चैनल को सब्सक्राइब करना ज्यहिंध्यां